MetabolismoTV में आपका हार्दिक स्वागत है। आपका सही जानकारी का स्रोत मेटाबॉलिज्म और स्वास्थ्य के बारे में। मेरे शरीर को कितना magnesium चाहिए? मैं Frank Suárez हूं, मोटापा और चयापचय में विशेषज्ञ। मैं आपको magnesium की आवश्यकताओं के बारे में जिसकी हमें ज़रूरत होती है बताना चाहता हूं। कई एपिसोड में हम एक उत्पाद का उल्लेख करते हैं जिसे मैजिक मैग कहा जाता है, लेकिन अगर आपके पास मैजिक मैग तक पहुंच नहीं है, जो कि एक विशेष प्रकार का magnesium है, तो आप लगभग किसी भी magnesium का उपयोग करने की कोशिश कर सकते हैं। बिल्कुल, magnesium की विभिन्न गुणवत्ताएं हैं। आपको बता दें कि magnesium की आठ प्रकार की कक्षाएं हैं जो क्लिनिकल और विश्वविद्यालयों के अध्ययनों से खोजा गया, शरीर द्वारा बेहतर अवशोषित होता है, अधिक प्रभावी है, तेजी से काम करता है, वह है magnesium सिट्रेट। कुछ साल पहले हमने magnesium सिट्रेट के फायदे खोजे और तब से हम magnesium सिट्रेट का उपयोग कर रहे हैं, जिसे हम मैजिक मैग कहते हैं। हमारे मिश्रण में यह एक प्रकार का परीक्षण है, एक चाय जो गर्म पानी या ठंडे पानी में तैयार की जाती है, कोई फर्क नहीं पड़ता, और आमतौर पर हम इसे रात में लेने की सलाह देते हैं। हम इसे रात में लेने की सलाह देते हैं क्योंकि हमने देखा है कि जब कोई व्यक्ति magnesium सिट्रेट मैजिक मैग का उपयोग करता है तो वह अच्छी तरह से सोने लगता है, सुबह आराम से जागता है। magnesium इंसुलिन प्रतिरोध को कम करता है, मधुमेह रोगियों की मदद करता है ताकि उन्हें कम इंसुलिन की जरूरत हो, रक्तचाप घटाता है क्योंकि यह सोडियम पोटेशियम पंप को सक्रिय करता है। यानी magnesium वास्तव में चमत्कारिक है। वास्तव में हमने इस पूरक को मैजिक मैग कहकर बुलाना शुरू कर दिया। जी हाँ, जैसे जादुई magnesium नहीं, बिल्कुल इसलिए नहीं क्योंकि मेरे खुद के प्रमाणित मेटाबॉलिज्म सलाहकार कहते थे, डॉन फ्रैंक ये चमत्कारी है, ये महिला नहीं सोती थी और अब सो रही है, डॉन फ्रैंक ये चमत्कारी है, उस आदमी का ब्लड प्रेशर नहीं कम हो रहा था और अब कम हो गया है और डॉक्टर ने उसकी दवाई भी बंद कर दी है, इसीलिए हम इसे मैजिक मैग कहते हैं। लेकिन जो मैं आपको विस्तार से समझाना चाहता हूं वह यह है कि आप कैसे निर्धारित करें कि आपके शरीर को कितना magnesium की आवश्यकता है, चाहे वह हमारा हो क्योंकि इसे एक नेचुरल स्लिम में पाने का विशेष लाभ है, या फिर वह magnesium जो आप बाहर से पाते हैं। स्पष्ट रूप से सभी magnesium समान नहीं है, जैसे कि सभी लोग समान नहीं हैं। सबसे अच्छा होगा यदि आप magnesium सिट्रेट प्राप्त करें जो वास्तव में सबसे अच्छा काम करता है। मैजिक मैग वही है, magnesium सिट्रेट। लेकिन आइए हम एक पल के लिए बात करते हैं कि आपके शरीर के लिए सही खुराक क्या है, इसकी आपको कैसे जानकारी होती है। मैं इसे समझाने के लिए एक पल के लिए ब्लैक बोर्ड पर जा रहा हूं, कृपया ध्यान दें। कई वर्षों के लगातार अभ्यास के माध्यम से हमने यह पाया कि जिन लोगों को मोटापा या मधुमेह की समस्या थी, अगर वे magnesium के साथ पूरक नहीं करते थे या जल्दी से वजन कम नहीं करते थे या मधुमेह को नियंत्रित नहीं कर पाते थे, तो उनके लिए स्थिति अधिक जटिल हो सकती थी।
इसलिए हमें एहसास हुआ कि वजन कम करने, मधुमेह नियंत्रित करने या रक्तचाप कम करने के लिए बिना magnesium के ऐसा करना असंभव था। क्लिनिकल साहित्य, विज्ञान साहित्य, विश्वविद्यालयों के क्लिनिकल अध्ययन, मेयो क्लिनिक, ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय और अन्य को देखते हुए हमने महसूस किया कि आबादी के अध्ययनों में जो किया गया है उसे वे महामारी विज्ञान कहते हैं। यह पता चला है कि छियासी परसेंट आबादी magnesium की कमी से पीड़ित है। क्या magnesium अपने आप में एक ऐसा खनिज है जो प्रकृति में बहुत अधिक है? जब आप एक जंगल को देखते हैं और एक हरे भरे जंगल को देखते हैं तो आप जो देख रहे हैं वह हरियाली है, हरा रंग जो क्लोरोफिल उत्पन्न करता है। क्लोरोफिल में क्या होता है? क्लोरोफिल वह पदार्थ है जो मानो एक पौधे का खून हो, जो सूर्य की रोशनी को ऊर्जा में परिवर्तित करने में मदद करता है ताकि पौधे के कार्बोहाइड्रेट और ऊर्जा का उत्पादन हो सके। लेकिन क्लोरोफिल हरा होता है और क्लोरोफिल इसलिए हरा होता है क्योंकि इसमें magnesium होता है, इसलिए magnesium हरे रंग की रोशनी को परावर्तित करता है। जब आप प्रकृति में हरी चीज देखें, आप magnesium देख रहे होते हैं क्योंकि ये हरी रोशनी परावर्तित करता है। उदाहरण के लिए, जब आप उंगली में चुभन महसूस करें और खून की बूंद देखें तो वह लाल दिखता है क्योंकि इसमें लोहा है जो लाल रंग प्रतिबिंबित करता है, जबकि magnesium हरा प्रतिबिंबित करता है। तो जब आप बहुत सारी सब्जियां, हरी चीजें खा रहे होते हैं, तब वास्तव में बहुत सारा magnesium का सेवन कर रहे होते हैं। आप हरी घास देखते हैं, क्लोरोफिल देख रहे हैं, magnesium देख रहे हैं, हरे जंगल को देखते हैं, magnesium देख रहे हैं, और जब प्रकृति में हरापन देखते हैं तो magnesium देख रहे हैं। अब magnesium वास्तव में महत्वपूर्ण है क्योंकि यह शरीर की 300 से भी अधिक एंजाइम क्रियाओं में सक्रिय भाग लेता है, कैल्शियम से कहीं ज्यादा। वास्तव में कैल्शियम का उपयोग magnesium के बिना नहीं किया जा सकता। उदाहरण के लिए, बहुत से लोगों को लगातार कैल्शियम दिया जा रहा है, पर डॉक्टर भी उन्हें कैल्शियम दे रहे हैं और शरीर magnesium की कमी से कैल्शियम का सही उपयोग नहीं कर पाता और उन्हें एस्प्रोन्स हो जाते हैं, जिससे शरीर में कैल्शियम का संचय होता है जिसे उपयोग नहीं किया जा सकता। लेकिन यह जानने के लिए कि आपके शरीर को magnesium की वास्तविक खुराक कितनी चाहिए, जो हमने व्यवहार में खोजा है और जो हम अपनी पुस्तकों में सलाह देते हैं, मेटाबॉलिज्म की शक्ति, डायबिटीज बिना समस्याओं के और नेचुरल स्लिम में, वह यह है कि magnesium हमेशा आंतों की सहनशीलता के अनुसार ही इस्तेमाल किया जाना चाहिए। आंतों की सहिष्णुता क्या है? तो आंतों की सहनशीलता वह अधिकतम magnesium की दैनिक खुराक है जिसे आप इससे पहले कि यह आपको हल्का दस्त का कारण बने सेवन कर सकते हैं, क्योंकि हल्का दस्त का मतलब है कि आप पहले ही अधिक मात्रा में सेवन कर चुके हैं। कल्पना कीजिए कि शरीर की कोशिकाएं जैसे कि एक छोटा क्यूब हो, कोशिकाओं की कल्पना कीजिए और वे नहीं हैं, लेकिन जैसे कि वे एक छोटा क्यूब हों, अगर आप उस क्यूब में कुछ मात्रा डालते हैं या उसे किसी मात्रा तक बढ़ाते हैं, जब वह शीर्ष पर पहुंचता है तो वह उफन पड़ता है। ठीक उसी तरह magnesium के साथ भी होता है।
आपको ज़रूरत है, खासकर अगर आपके पास एक उत्तेजित तंत्रिका तंत्र है, जो एक ऐसा तंत्रिका तंत्र है जिसे सोने में कठिनाई होती है, जिनका शरीर काफ़ी तनाव में होता है, जिन्हें यहाँ और ऊपर दर्द होता है। यदि आपको संदेह है कि क्या आपकी निष्क्रिय या उत्तेजित तंत्रिका प्रणाली है जो चयापचय को नियंत्रित करती है, तो MetabolismoTV के एपिसोड एक सौ निन्यानवे देखें। वहां पांच प्रश्न हैं, आप जान जाएंगे क्या आपकी निष्क्रिय उत्तेजित तंत्रिका प्रणाली है। सबसे जरूरी, उत्तेजित तंत्रिका प्रणाली वाले लोगों को अधिक magnesium की जरूरत होती है क्योंकि यह खनिज आराम देता है और ऐसी प्रणाली तनाव में होती है। अब जब magnesium की अधिकता होती है तो यह बह जाता है, जो फिर उस छोटी दस्त या हल्की दस्त का कारण बनता है जो किसी को होता है जब वह अधिकता से गुजरता है। इसलिए इस सप्लीमेंट या किसी भी magnesium सप्लीमेंट का उपयोग कैसे किया जाता है, चाहे वह टैबलेट हो, ये जो होता है वह पाउडर में होता है, इसे अधिक आसानी से अवशोषित किया जा सकता है और इसे जिसे वे आयनिक रूप में कहते हैं। आयनिक ये है कि इसमें जैसे जीवित इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, शरीर इसे तेजी से अवशोषित करता है, इसलिए इसकी जरूरत सामान्य magnesium से कम होती है। उपलब्ध न होने पर आप जो है उसे आंत्र सहिष्णुता के अनुसार उपयोग करें। उदाहरण के लिए इसका इस्तेमाल ऐसे किया जाता है, आप एक चमची से शुरू करते हैं, चमचा नहीं चमची, छः औंस सात औंस पानी में, शायद मुझे क्या पता, लगभग या करीब करीब 200 ml पानी में, है ना, पहली रात। अगली रात आप डेढ़ का उपयोग करेंगे, इसे आधा बढ़ा दिया। अगली रात आप दो का उपयोग करेंगे, अगली रात आप उपयोग करेंगे, जैसा कि आपने पहले ही अनुमान लगा लिया है, दो और आधा, और यह आधे आधे से चलता रहेगा, और अगली रात आप तीन का उपयोग करेंगे। इस पैटर्न को समझना सरल है और हर एक रात के साथ उपयोग की जाने वाली मात्रा में वृद्धि होती है। क्या आप हर रात इसे एक बार इस्तेमाल करते हैं और इसे आधा और बढ़ा देते हैं, यानी कि आपने एक से शुरू किया, फिर दूसरी रात डेढ़, तीसरी रात दो, चौथी रात ढाई, तीसरी रात तीन, और हम कहेंगे कि उदाहरण के लिए आप पहुंच गए, क्योंकि हम सभी अलग हैं, तीन और आधे पर पहुंच गए और अगले दिन आपको हल्का दस्त हुआ, तो इसका क्या मतलब है? वह दस्त बह गया, वास्तव में बह गया, क्योंकि आपने आंतों की सहनशीलता को पार कर लिया था। इसका मतलब है कि आपको पता नहीं है कि यह तीन और आधा नहीं है, यह बहुत ज़्यादा है। आपकी असली खुराक पिछली खुराक है, जिस मामले में आप तीन चम्मचों के होंगे, कुछ लोग एक चम्मच के होते हैं, कुछ डेढ़ चम्मच के, कुछ दो चम्मचों के। लेकिन भले ही आप इसे कैप्सूल के साथ कर रहे हों, आप धीरे धीरे बढ़ा सकते हैं। अगर वे टैबलेट हैं तो टैबलेट और आधी टैबलेट में बढ़ा सकते हैं, और इसी तरह जब तक आप एक खुराक तक नहीं पहुंच जाते जो आपके शरीर द्वारा magnesium की सहनशीलता की अधिकतम खुराक है, बिना आपकी आंत्र सहनशीलता को पार किए। इस तरह से आपका शरीर magnesium से पूरी तरह भरा होता है, जो शरीर की सभी क्रियाओं के लिए इतना महत्वपूर्ण है, और आप अपने शरीर की रक्षा शुरू करते हैं। और मैं ये इसलिए कह रहा हूं क्योंकि सच हमेशा जीतता है।